नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं दूरदर्शन हिमाचल और मैं दामिनी भारद्वाज आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं हमारे आज के कार्यक्रम कृषि दर्शन में। दर्शकों, अपने इस कार्यक्रम में हम प्रयास करते हैं कि आपको कृषि जगत से संबंधित नई नई जानकारी प्रदान कर सकें और आज जिस विषय के बारे में हम बात करेंगे वो है प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना। और इस योजना के बारे में हमें जानकारी प्रदान होगी महेंद्र सिंह भवानी जी से, जो कि है डिप्टी डायरेक्टर नेचुरल फार्मिंग। तो आइए अपने कार्यक्रम को शुरू करते हैं। और डॉक्टर साहब, हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे आज के कार्यक्रम में।
जी जी धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, आज हम बात करेंगे प्राकृतिक खेती खुशहाल योजना के बारे में। तो सबसे पहले तो डॉक्टर साहब हम ये जानना चाहेंगे कि प्राकृतिक खेती क्या होती है?
जी धन्यवाद। जैसे आपने बताया कि प्राकृतिक खेती, तो नाम से ही विदित होता है कि प्राकृतिक खेती, तो एक्चुअली इसमें हम क्या है कि जो खेती करते हैं बाहर से, इसमें हम कोई भी इनपुट यूज़ नहीं करते हैं, जैसे फर्टिलाइज़र हम इसमें कोई नहीं डालते हैं या पेस्टिसाइड कोई नहीं डालते हैं।
जी। जी।
तो ये नेचुरल जो हमारे संसाधन है घर के आसपास जो हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल है, ये इसी के आधार पे ये खेती होती है।
जी।
तो इसमें बिल्कुल पूरा जिसको हम बोल सकते हैं कि बाहर से हमने कोई भी इसका वो नहीं करना है, कुछ सामान यूज़ नहीं करना है।
जी।
तो मैं आपकी जानकारी के लिए भी बताना चाहूँगा कि प्राकृतिक खेती को जो है पहले ज़ीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के नाम से जाना जाता था।
जी।
तो एक्चुअली ज़ीरो बजट का इसका जो मेन मतलब था वो यही था कि हमें जो है बाज़ार से कुछ भी नहीं खरीदना है, ज़ीरो सामान हमने बाज़ार से लेना है।
जी।
तो इस करके ये योजना शुरू हुई।
जी।
तो इस अभी जो है ये काफ़ी अग्रसर हो रही है योजना, तो लोगों में इसका काफ़ी प्रख्याति हो चुकी है और लोग काफ़ी इसको अपना रहे हैं।
जी। जी। डॉक्टर साहब, हम बात करें योजना की तो हम जानना चाहेंगे कि इस योजना की शुरुआत कब हुई थी और किसके द्वारा ये योजना जो है शुरू की गई थी?
जी हाँ, ये बहुत अच्छी बात आपने पूछी।
जी।
एक्चुअली 2018 में जो है हमारे पूर्व राज्यपाल महोदय आचार्य देवव्रत जी, उनके कर कमलों से ये शुरू हुई थी। तो ये जो नेचुरल फार्मिंग स्कीम है, एक्चुअली हमारे जो हिमाचल प्रदेश सरकार के अंदर ये स्कीम चल रही है, तो ये एक सुभाष पालेकर जी, पद्मश्री सुभाष पालेकर जी हैं, जो बहुत ही विख्यात वैज्ञानिक है कृषि के क्षेत्र में।
जी। जी। जी।
तो उनके जो ये टेक्नोलॉजी है, ये उस टेक्नोलॉजी पे शुरू हुई है।
जी।
तो बेसिकली इसमें क्या होता है कि हम जो संसाधन तैयार करते हैं, जो हमारे इनपुट्स तैयार होते हैं, वो हमारी देसी गाय के जो उसके मुख्य जैसे उसका देसी गाय का गोबर है, देसी गाय का गौमूत्र है, तो यही कुछ इसमें मुख्य घटक है जो इसमें यूज़ होते हैं।
जी। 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 जी।
तो इसी आधार पे ये सारी हमारी योजना चलती है।
जी।
तो जैसे आप जानते हैं, मैं थोड़ा सा आपको प्रकाश देना चाहूँगा कि जो हमारी पुरानी कृषि ऑलरेडी चल रही है, तो उसमें थोड़ा सा जो हमें खामियां लगती है, क्योंकि आप जानते हैं कि केमिकल जो है इतने ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं आज की डेट में जो हमारी कृषि चल रही है, तो उसकी वजह से बहुत सारे नुकसान हो रहे हैं।
जी। जी, जी। जी।
तो केमिकल पेस्टिसाइड जो हम यूज़ करते हैं, जो अभी हमारे पास लेटेस्ट आंकड़े हैं हिमाचल प्रदेश में, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि जो भी हम सब्जी या फल आज की डेट में यूज़ कर रहे हैं, जब इनके नमूनों का परीक्षण हुआ तो इसमें ये पाया गया कि इसमें 20 परसेंट से ज़्यादा सब्जियां और फल ऐसे हैं जिसमें रसायन के आ, आप बोल सकते हैं कि उसके जो मिक्सचर है उसमें रेजिडुअल जो इफ़ेक्ट्स हैं उसके बहुत ज़्यादा, उसमें सभी में रेजिड्यू है तो सेहत के लिए जो है हमारे वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है ख़राब है।
जी। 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 जी।
और दूसरा आप जानते हैं कि जो सेब है, सेब में वैसे ही वैज्ञानिक तरीके से ही कम से कम आठ दस स्प्रे हम रिकमेंड करते हैं, तो इसकी वजह से भी वातावरण में बहुत सारा पोल्यूशन फैल रहा है। प्रदूषण की वजह से जो है जैसे हमारी मधुमक्खियाँ है, केमिकल से वो भी ख़त्म हो, होती जा रही है। दूसरी हमारी जो बायो डाइवर्सिटी है, जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ज़मीन में है या जैसे केंचुए है, तो वो सारे ख़त्म होते जा रहे हैं। आपको मैं और बता दूं, जैसे अनार हमारा ऐसा फसल है कि इसमें कम से कम पंद्रह से अठारह स्प्रे हमें जो है करनी पड़ती है।
जी।
तो इसकी वजह से भी हमें सारा फर्टिलाइज़र, केमिकल्स वगैरह जो है रूटीन में यूज़ करने पड़ रहे हैं। तो इसी की वजह से जो है बहुत सारी हमारे वातावरण में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, बहुत सारी बीमारियां आ रही हैं, कैंसर जैसी समस्या आ रही है।
जी। जी।
तो हिमाचल में भी बल्कि मुझे बड़ा दुख है इस चीज़ का कि यहाँ के जो सेब जहाँ बाहुल क्षेत्र है, यहाँ में कैंसर के काफ़ी ज़्यादा पेशेंट्स आ रहे हैं।
जी।
तो और दूसरा जो है हमारे जो प्राकृतिक जो खेती है, जैसे भूमि है, भूमि भी जो है काफ़ी ख़राब हो रही है, जो हम केमिकल लगातार डालते जा रहे हैं।
जी।
मैं आपकी जानकारी के लिए एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जब ये हरित क्रांति शुरू हुई थी तो उस टाइम 1966 में, उन्नीस सौ छियासठ में, तो उस टाइम जो है ये फर्टिलाइज़र का यूज़ शुरू हुआ था या केमिकल पेस्टिसाइड्स का।
जी।
<clears throat> हालांकि उस टाइम ज़रूरत थी, पर लोगों ने, साइंटिस्टों ने रिकमेंड किया, नई नई वैरायटियाँ भी आई, तो काफ़ी हमारा उत्पादन भी उससे बढ़ा। परंतु आज की डेट में हमें जो है अब थोड़ा क्वालिटी की ओर जाने की ज़रूरत है। क्वांटिटी अब हमारे देश में काफ़ी हो चुकी है, तो मतलब हम सेल्फ रिलायंट है इस पे, एग्रीकल्चर पे। तो इस करके हमें थोड़ा सा जो है दूसरी ओर सोचना पड़ेगा, क्योंकि जैसे ये भी मैं कुछ दिन पहले एक हम रिपोर्ट देख रहे थे, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का एक उसमें एक आया था कि उन्होंने कैंसर के ऊपर जो काफ़ी चिंतित थे वो, तो ये पाया गया कि हिमाचल जो है पूरे ऑल ओवर इंडिया से जो है ज़्यादा कैंसर की यहाँ पे प्रतिशतता है, जो कि <clears throat> देश नेशनल लेवल पे ये पॉइंट दो प्रतिशत है, जबकि हिमाचल में जो है ये दो पॉइंट दो समथिंग है।
जी। आ, सर अगर हम बात करें इस योजना की, अभी आपने बताया कि केमिकल पेस्टिसाइड यूज़ करके कितना ज़्यादा नुकसान पहुंचा है हमारी ज़मीन को, हमारी मिट्टी को, तो इसी के साथ कुछ उद्देश्य रहे होंगे जब ये योजना को की शुरुआत हुई थी, जब इसे शुरू किया गया था, तो सर हम जानना चाहेंगे कि क्या इसके उद्देश्य है इस योजना के?
जी हाँ जी, बहुत बढ़िया पूछा आपने। जैसे आप जानते हैं कि जो हमारा मेन जो इसका मुख्य मुद्दा है वो है कि एक तो सबसे पहले किसान की हमें आय बढ़ानी है।
जी।
क्योंकि हमें जो है अपनी लागत कम करनी है, जो इनपुट्स के बीज है, चाहे दवाई खाद तो हमें यूज़ नहीं करनी है।
जी।
हमने अपने अपने घर के संसाधनों से ही जो हमें घर में चीज़ें उपलब्ध है उसी के आधार पे जो है हमने अपनी खेती को करना है। तो सबसे मेन जो हमारा मकसद है वो है सबसे कि उसकी इन, इनकम को बढ़ाना। दूसरा है जो हमारा जो ज़मीन की जो गुणवत्ता ख़राब हो रही है उसको सुधारना है।
जी।
और जो तीसरा है जो वातावरण पे जो हमारा प्रदूषण फैल रहा है, हमारे जो जीव है जैसे केंचुए है या मधुमक्खियां हैं, ये सारा वातावरण हमारा इनकी वजह से ख़राब हो रहा है, जीवों के लिए सुरक्षित नहीं है। तो ये इसका जो मेन मुख्य ये है ताकि हम जो है अपना स्वस्थ जीवन जो है इसमें जी सकें।
जी। जी। आ, सर अभी आपने थोड़ी देर पहले आ, बताया था हमें सुभाष पालेकर जी के बारे में, तो हम एक योजना के बारे में भी काफ़ी जानते हैं कि सुभाष पालेकर प्राकृतिक खेती योजना ये किस तरह की योजना है और ये प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना से कैसे जुड़ी हुई है?
जी हाँ जी, जैसे मैंने आपको बताया कि जो हम ये इसमें प्राकृतिक खेती में जो टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं वो है सुभाष पालेकर नेचुरल फार्मिंग।
जी।
तो इसमें क्या है कि इसमें चार प्रकार के मुख्य घटक होते हैं।
जी।
जिसमें हम पहला है बीजामृत। एक्चुअली हम घर में ही कुछ संसाधनों से जो है बीजा बीज को ट्रीटमेंट करने के लिए बीजामृत बनाते हैं।
जी।
दूसरा है जीवामृत। जीवामृत भी हमारे जो गाय का गोबर है, गाय का गौमूत्र है, प्लस उसमें हम दाल का आटा डाल देते हैं।
जी।
और कुछ ज़मीन की जो है एक साफ़ सुथरी जगह से हम मिट्टी लेते हैं, फिर उसको एक जैसे हम ड्रम में घोल के एक जीवामृत हम घोल बनाते हैं।
जी।
तो इसमें जो है बहुत सारे गुण है। एक तो हमने माइक्रोबियल जो हम एक्टिविटी है वो बढ़ा देते हैं। हमारे जो बैक्टीरिया है या दूसरे जो बेनिफिशियल हमारे माइक्रोब्स है उसको हम एक्चुअली कल्चर उसमें डेवलप करते हैं।
जी।
तो तीसरा जो है हमारा आच्छादन है। तो आच्छादन में हम क्या करते हैं कि जो फसल की जो सतह होती है या जैसे हम सेब के तौले की बात करें तो उसमें हम उसके जो वहाँ के जो फसलों के अवशेष होते हैं या कोई लाइव फसल है उसको हम जो है उसके ऊपर ढक देते हैं। तो उससे क्या होता है कि जो हमारी ज़मीन की एक तो नमी हमारी बनी रहती है, दूसरे हमारे वहाँ पे केंचुए जो है काफ़ी एक्टिव हो जाते हैं। केंचुए एक्टिव होने से क्या होता है कि हमारी जो ज़मीन की है वो पोरोसिटी बनी रहती है कि जैसे बारिश होती है तो फ्लडिंग वाली सिचुएशन नहीं आती है, उससे मॉइस्चर जो है हमारा काफ़ी कंजर्व होता है।
जी।
दूसरा जो है हमारा जो उसमें घास वगैरह जमता है जिनको हम वीड्स बोलते हैं, वो भी उस आच्छादन से जो है वो ख़त्म हो जाता है, उसमें डेवलप नहीं हो पाता है।
जी।
जो चौथा हमारा घटक है उसमें जो मेन प्रिंसिपल है वो है आ, उसका आ, वा, वाष्प जो इसको बोलते हैं वाष्पा।
वाष्पा क्या है कि जो एरेशन होती है, जैसे हम सांस लेते हैं आदमी, वैसे ही पौधों के लिए जो फसलों के लिए भी एरेशन होना बहुत ज़रूरी है। तो उसमें जो नमी और हवा का जो है प्रॉपर मिश्रण होना बड़ा ज़रूरी है। तो उसमें जो है हम वापसा डेवलप करते हैं। तो ये चार चक्कर बहुत ही इसमें आवश्यक होते हैं। तो इसी के आधारित पर जो है ये सारी सुभाष पालेकर प्राकृतिक जो है कृषि चलती है।
जी।
इसके अलावा जो है हम घर पे ही जैसे हमारे सपोज करो इंसेक्टिसाइड हम बात करें तो जैसे हम ब्रह्मास्त्र एक हम इसमें जिसमें नाम दिया गया है, तो उसमें जो है कीड़ों को मारने के लिए जो है एज ए इंसेक्टिसाइड वो काम करता है। घर घरेलू चीज़ें उसमें यूज़ होती हैं। दूसरा जो है हम सौंठ अस्त्र एक नाम है, उसमें जो सौंठ होती है उसके बे, बेस पे जो है ये एक सौंठ अस्त्र बनता है, ये एक फंजीसाइड का काम करता है। जो खट्टी लस्सी है ये भी बहुत ही उपयोगी है। इसमें भी जैसे बैक्टीरिया है, फंग फंगस है, इनको मारने की जो है काफ़ी शक्ति होती है। जैसे खट्टी लस्सी जो है हम पाँच छः दिन की आ, तक उसको रखते हैं तो वो जैसे उसमें झाग वगैरह डेवलप जब होने शुरू हो जाती है तो वो समझ लो कि वो खट्टी हो जाती है, तो उसको फिल्टर करके उसको प्रॉपर रेशो में हम उसमें उसका स्प्रे वगैरह करते हैं। तो उससे बहुत सारी जो है बीमारियां फसलों की या फ्रूट की, जैसे सेबों की या अनार की, नाशपाती की, ये सारी जो है इससे काफ़ी चीज़ें ख़त्म होती है। इसके अलावा और भी बहुत सारे हम इसमें घटक बनाते हैं, जैसे नीम का है, नीम अस्त्र उसको हम बोलते हैं, जो कीड़ों के लिए, क्योंकि उसका कोई दुष्प्रभाव नहीं है हमारी, ना ही हमारी सेहत पे कोई दुष्प्रभाव उस पर पड़ता है, ना ही हमारी फसलों को कोई नुकसान होता है, और ना ही जो हमारे जो जीव है वहाँ पे जो नेचुरल हमारे फ्रेंड्स है वो भी जो है हमें उनको भी कोई नुकसान नहीं होता है। तो ये सारी टेक्नोलॉजी मिला के जो है ये सुभाष पालेकर प्राकृतिक कृषि की बनती
है। जी डॉक्टर साहब, हम जानना चाहेंगे कि इस योजना से हम लोगों को किस तरह से जोड़ रहे हैं या किस तरह से लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा इस योजना के साथ जुड़ रहे हैं, आपके डिपार्टमेंट द्वारा किस तरह से हम लोगों को, किसानों को जोड़ते हैं इस योजना के साथ?
जी, बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा आपने। एक्चुअली ऐसा है कि हमारा जो इसमें लोगों को जोड़ने के लिए जो है बहुत ही पंचस्तरीय कार्यक्रम इसमें चलता है। सबसे पहले जो है हम लोगों को सेंसिटाइजेशन करते हैं, उनको थोड़ा मोटिवेट करने की कोशिश करते हैं। तो इसमें क्या है कि ग्रुप्स में जैसे पूरे कहीं गांव में या पूरे कहीं ज़िला में आ, कोई 500 से 700 किसानों का हम समूह एक इकट्ठा करते हैं, तो वहाँ पर जो है एक सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम, इसकी जो फ़ायदे हैं या केमिकल्स के नुकसान है, फर्टिलाइज़र के नुकसान है, वो वहाँ पर बताते हैं। तो उसमें लोग जब मोटिवेट हो जाते हैं तो उनको जो है हम पर प्रशिक्षण देते हैं। तो ये हमारा दो दिन का एक प्रशिक्षण प्रोग्राम होता है, जिसमें एक दिन तो जो है उनको हम थ्योरेटिकली बताते हैं कि इसमें क्या क्या आपने बनाना है, कैसे कैसे बनाना है, और दूसरे दिन जो है किसान के खेत में ही जाके हम उनको पूरा प्रैक्टिकली जो है करवाते हैं कि आपने ये कैसे उपयोग करना है, कौन से कीड़ों के लिए आपकी कौन सी दवाई आप उनको बनानी है, या खाद के काम के लिए आपको कौन सा वो करना है, या कौन सी आपके उसमें बायो जो भी हमारा मतलब इसमें उत्प्रेरक डालना है तो कैसे हम फसल की ज़्यादा बढ़वार ले सकते हैं, तो वो हम सारी जानकारी देते हैं। तीसरा हमारा जो होता है वो हम उसमें भ्रमण करवाते हैं, जैसे जो हमारे जो किसान जिन्होंने मॉडल डेवलप कर दिए हैं अपने, तो वहाँ पे हम उन किसानों को ले जाते हैं, वो प्रैक्टिकली वहाँ देखते हैं कि इस फसल में कैसा फ़ायदा है, कितना फ़ायदा हो रहा है, एक्चुअली ये काम भी कर रही है, किस तरीके से काम करती है।
जी, जी।
तो हम जो हमारे जो किसान हैं उन्हीं किसानों से, जो ट्रेंड किसान हैं उन्हीं से ही हम उनको लोगों को बात करवाते हैं उनकी। तो जब आपस में उनकी क्वेश्चन पूछते हैं, कोई शक होता है तो वो वहाँ से क्लियर हो जाता है। उसके बाद जो है किसान इसको अपनाना शुरू कर देता है। जब वो एक बार ये उस टेक्नोलॉजी को अपना देता है तो उसके बाद जो है फिर हमारा उनसे निरंतर संपर्क रहता है। जैसे उनको कोई समस्या आ रही है, कोई कीड़ों से रिलेटेड आ रही है या कोई और फर्टिलाइजर से रिलेटेड उनके कोई पोषक तत्वों की प्रॉब्लम है, तो हमारा जो पूरा जैसे हर ब्लॉक में जो है हर ज़िला स्तर पे हमारे अधिकारी बैठे हुए हैं, ब्लॉक स्तर पे हमारे एटीएम बीटीएम जिनको हमें वहाँ पे एम्प्लॉय किया गया है स्पेशली इस काम के लिए, तो वो निरंतर जो है किसानों से संपर्क में है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी तक हिमाचल प्रदेश में जो है कम से कम इसमें दो लाख किसान जो लगभग हमारे इसमें जुड़ चुके हैं, जो कि एक लाख पैंसठ हज़ार किसान तो ऐसे हैं कि जो बिल्कुल उसको पूरी तरह से अपना चुके हैं और पूरा उन्होंने केमिकल सारा छोड़ दिया। वो कोई भी फर्टिलाइज़र, कोई भी पेस्टिसाइड या कोई भी बाहर की कोई ऐसी दवाई अपने खेतों में यूज़ नहीं करते हैं।
जी।
तो इसका वो भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं। और दूसरा मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि जैसे हिमाचल प्रदेश खास करके जो हमारा पहाड़ी इलाका है, यहाँ पर सेब की बहुत फसल होती है, तो सेबों में भी हमारे कम से कम चौदह हज़ार के लगभग किसान हैं जो इसको पूर्ण रूप से प्राकृतिक खेती जो है सेबों पे कर रहे हैं। सारी इसमें बीमारियां कंट्रोल हो रही है। इवन जो पेस्टिसाइड्स भी कुछ लोग करते हैं उसमें कुछ हमारी एक दो चीज़ें ऐसी है, जैसे मैंने आपको बताया जीवामृत, ये एक ऐसा घटक है कि इससे जो है जो बीमारियां केमिकल से भी कंट्रोल नहीं होती है वो इससे कंट्रोल हो रही है।
जी,
जैसे कि हमारा रूट रॉट है या कॉलर रॉट है, इसके लिए बहुत ही इफेक्टिव है।
जी सर, आ, सर अगर हम बात करें कि जो किसान इस योजना से खुद जुड़ना चाहते हैं, अभी आपने बताया कि किस तरह से प्रशिक्षण दिया जाता है आपके डिपार्टमेंट के द्वारा, इसी के साथ हम जानना चाहेंगे कि जो आ, किसान भाई खुद इस योजना के साथ जुड़ना चाहते हैं, पंजीकरण करवाना चाहते हैं, वो किस तरह से इस योजना का भाग बन सकते हैं?
जी जी, बहुत ही अच्छी बात है।
जी।
एक्चुअली हमारा ऐसा है कि कृषि विभाग एक तो हमारे जो जैसे मैंने बताया ब्लॉक लेवल पर हमारे हर ब्लॉक में अधिकारी वहाँ पर काम कर रहे हैं, एक तो वहाँ पर किसान संपर्क कर सकता है। दूसरा जो है ऑनलाइन हमने एक वेब पोर्टल एक बनाया है आ, सितारा के नाम से। तो ये जो इसका मैं आपको बताऊं S P N F H P dot gov dot I N या H S P N F H P dot N I C dot in, ये कोई भी आप जो है इसमें सर्च करके वहाँ पे ऑनलाइन अपने मोबाइल से भी आप इसको इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसमें अपना मोबाइल नंबर, नाम, पता डाल के आपको एक ओटीपी आएगा। ओटीपी जो है वापस डालने के बाद आपको खुद ही जो है उसमें आपको फॉर्म दिख जाएगा, जिसमें आप पूरी जानकारी जो है उसमें भर के आप उसके साथ जुड़ सकते हैं और हमारे जो अधिकारी है वो उनसे संपर्क करके आगे इस काम को शुरू कर सकते हैं।
जी सर, हम जानना चाहेंगे किसान भाई इस योजना से जुड़ जाएँगे, इसके बाद हम जानना चाहेंगे कि किस तरह की उन्हें मदद मिलती है इस योजना के तहत, क्या-क्या बातें, किन-किन पॉइंट्स का उनको फ़ायदा होता है और क्या-क्या पॉइंट्स है जो इस योजना के तहत आते हैं और किस तरह से लाभान्वित करती है ये हमारे किसान भाइयों को।
जी जी जी। आ, इस योजना में जो है किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए सबसे पहले तो जैसे हम गाय के लिए इसमें देसी गाय खरीदने के लिए जो है अनुदान देते हैं, जिसमें कि पच्चीस हज़ार रुपये का बहुत ही अच्छा एक अमाउंट मिलता है किसानों को।
जी।
आ, दूसरा जो है इसमें हम जैसे कहीं दूसरे राज्यों से जैसे देसी गाय उन्होंने खरीदनी है तो पाँच हज़ार रुपये जो है उसी की ट्रांसपोर्टेशन के लिए हम देते हैं।
जी।
साथ में दो हज़ार रुपया जो है वो अगर मंडी फीस सपोज करो वो मंडी से कोई किसान खरीदता है तो उसके लिए भी वहाँ पे अनुदान है।
जी।
तो ये हम बोल सकते हैं कि कोई बत्तीस हज़ार के आसपास एक गाय खरीदने के लिए जो है किसान को इसमें अनुदान है, तो जो बहुत अच्छा है। और दूसरा जो है जैसे हमने अपने आदान बना बनाने हैं, इनपुट्स तैयार करने हैं, तो उसके लिए हम ड्रमों पे भी किसानों को सहायता देते हैं। तो सात सौ पचास रुपये जो है एक किसान को जो है एक ड्रम पे सहायता देते हैं, तो तीन ड्रम तक जो है बाईस सौ पचास रुपये एक किसान को मिलते हैं। और दूसरा जैसे हमने आप मैंने आपको बताया कि हमें इसमें गोबर और गौमूत्र की काफ़ी ज़रूरत पड़ती है इस योजना इस उसको करने में।
जी।
तो जैसे गौमूत्र इकट्ठा करने के लिए जो है इसमें जो गाय का जो फर्श होता है नीचे उसको पक्का करने के लिए जो है आठ हज़ार रुपये की सब्सिडी देते हैं। उसका नालीकरण करते हैं ताकि वो एक जगह एक ड्रम में उसको एकत्र किया जा सके ऑटोमेटिकली। और एक जो और हम इसमें उपदान देते हैं वो है संसाधन भंडार। सपोज करो कोई किसान ऐसा है जो नौकरी पेशा है या कहीं घर से बाहर काम करता है या उसके पास अपनी गाय नहीं है, तो वो जो है उसको अपना संसाधन भंडार से वो खरीद सकता है। तो संसाधन भंडार चालू करने के लिए किसी जो जिसके पास गाय है उसके पास काफ़ी मात्रा में ये गौमूत्र वगैरह वो इकट्ठा कर सकता है, तो उसको इस्टेब्लिश करने के लिए भी जो है हम दस हज़ार रुपये का प्रावधान सरकार की ओर से करते हैं।
जी सर, अगर हम बात करें हमारे कृषि भाई जो है इस योजना से जुड़ जाएंगे, लाभान्वित भी होंगे, तो जब उनकी फसल तैयार हो जाती है या जो पैदावार है वो तैयार हो जाती है, क्या आपके डिपार्टमेंट के द्वारा उनकी सहायता की जाती है उसे बेचने के लिए, या क्या सही मायने उन्हें मिलते हैं अपनी फसल को बेचने के लिए?
जी हाँ जी, बहुत ही अच्छी बात आपने पूछी है। एक्चुअली हिमाचल प्रदेश में जब से ये नेचुरल फार्मिंग शुरू हुई है, सबसे पहले तो हमारा था कि लोगों को हमने ये जागरूक करना था कि कम से कम हम अपने लिए तो जो है मतलब ये नेचुरल फ्री केमिकल फ्री खाएं। उसके बाद अब जैसे क्या हुआ कि इसमें योजना की बहुत ही लोगों में प्रचार प्रसार हुआ, लोगों को ये बहुत अच्छी लग रही है किसानों को स्कीम। अब जो है हम इस पोजीशन में आ गए हैं कि हमारे पास सब सरप्लस प्रोड्यूस होने लग गया है।
जी।
तो हमने जो है शुरू तौर पे क्या किया कि किसानों को जो है कैनोपीज हमने प्रोवाइड की सेल के लिए कि वो अपने कहीं जहाँ भी चिन्हित स्थान पे जहाँ लोगों का काफ़ी आना जाना होता है वहाँ पे वो अपना उत्पाद ला सकता है, वहाँ उसको बेच सकता है। दूसरा जैसे शहरों में भी जो है हमने यहाँ पे शिमला में बालूगंज में हमारा एक कैप्टिव आउटलेट खुला है जिसमें कि नेचुरल ही सारे ये उत्पाद हमारे एफ पी ओज डेवलप हुए हैं। तो उन एफ पी ओ का जो हमारा सरप्लस प्रोड्यूस है वो यहाँ पे आता है बालूगंज में कैप्टिव आउटलेट में और वहाँ पे जो है किसानों को प्रोवाइड किया जाता है।
जी। जी।
और इसी तरह का एक आउटलेट जो है हमने नमहोल बिलासपुर में खोला है, जो कामधेनु हमारी दूध की संस्था है, उनके साथ हमने मिल कर के ये किया।
जी। जी जी।
वहाँ भी हमारा एक कैप्टिव आउटलेट जो है अभी दो तीन महीने से चालू हो गया है, जिसमें कि बहुत ही अच्छे लोगों का रुझान है।
जी। जी।
अब सारे लोग जो है वहाँ खरीद रहे हैं। इवन हमारे पास इतना प्रोड्यूस अभी अवेलेबल नहीं हो रहा कि लोगों की हम डिमांड कर पाएँ।
जी।
तो प्राकृतिक खेती की उत्पाद की जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत इस टाइम हो गई है। और दूसरा जो है, एक तीसरा जो हमारा कैप्टिव आउटलेट है वो खुला है आ, सोलन में खुलने ही वाला है, बस उसका ढांचा सारा तैयार हो चुका है, आ, कुछ ही दिनों में उसका भी उद्घाटन हो जाएगा।
जी। जी। जी।
इसके साथ साथ जो हमारे सारे ज़िलों में जो है हमने एक एक एफपीओ जो है हर ज़िला में लगभग तैयार कर दिया है, रजिस्ट्रेशन उनकी हो चुकी है।
जी।
तो वहाँ पे वो अपने ब्रांडिंग करके अपने अपने उत्पाद जो है वो सीधे कुछ किसानों को बेच रहे हैं, कुछ जो है यहाँ हमारे कैप्टिव आउटलेट से, कोई जो है ऑनलाइन भी कई लोगों ने इसमें शुरू कर दिया है। तो सरकार की ओर से हर तरह की जो है इसमें प्रोत्साहन दी जा रही है।
जी। जी सर, अगर हम बात करें इस योजना की सफलता की, अगर हम बात करें जब से शुरू हुई है अब तक कितनी सफलता इसे मिली है और आगे हम अगर बात करें लक्ष्य की, तो इस योजना का आगे क्या लक्ष्य है जो इसे पूरा करना है?
जी हाँ जी, बहुत ही अच्छी। हाँ, एक्चुअली इसमें ऐसा कि जैसे मैंने आपको बताया कि 2018 में ये योजना हमारी शुरू ही हुई थी, तो उस टाइम जो है इसमें कुछ ही किसान जुड़े थे। जैसे हमारी बहुत सी पत्तियाँ चल रही है तो लोगों को लगता था कि ये शायद ये स्कीम नहीं चलेगी, क्योंकि जैसे हमारी जो है एक जैविक कृषि भी एक योजना चलती है, ऑर्गेनिक फार्मिंग जिसको हम बोलते हैं, तो ये थोड़ा मिलता जुलता ही है।
जी जी जी।
एक्चुअली जैविक में क्या है कि उसमें हमें बाहर से खरीदनी पड़ती है सारी चीज़ें, बट इस कृषि में जो है हम घर में ही सारी चीज़ें तैयार करवाते हैं।
जी। जी।
तो इस करके जो है हमारे जो इसकी सफलता इतनी हुई कि पहले हमने पहले साल जो है तीन सौ हेक्टेयर भूमि इसके ऊपर आई और उसके ही नेक्स्ट साल में जो है दो हज़ार भूमि हेक्टेयर आई और उसके बाद आठ हज़ार हुई और अभी पाँचवें साल में आपको हैरानी होगी कि बीस हज़ार हेक्टेयर जो है हमारा इसमें भूमि आ गई है और दो लाख के आसपास जो किसान है वो हमने इसमें प्रशिक्षित कर दिए और एक लाख पैंसठ हज़ार किसान जो है अभी चार सालों में ये बिल्कुल इसमें जुड़ चुके हैं।
जी। जी। जी।
और इसके अलावा मैं आपको और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, हमने एक इसकी जांच करवाई जो एक थर्ड एजेंसी से इसकी इवैल्यूएशन जिसको हम बोलते हैं, तो इम्पैक्ट असेसमेंट इसकी की गई, एक मैनेज एक नेशनल लेवल का इंस्टीट्यूट है ऑल ओवर इंडिया का, उनके थ्रू हमने इसकी असेसमेंट करवाई।
जी। जी।
तो उन्होंने ये पाया कि ये जो स्कीम स्कीम है, जब उन्होंने एनालिसिस किया तो उसमें उन्होंने पाया कि इसमें हमारा पैंतालीस परसेंट किसान ऐसे हैं जो जिन्होंने पूरी की पूरी भूमि जो है नेचुरल तरीके से करनी शुरू कर दी है और सताईस परसेंट किसान ऐसे हैं कि जिन्होंने अपने पचहत्तर परसेंट एरिया में कर दी है।
जी। जी।
और एक हैरानी की बात यह है कि अट्ठाईस परसेंट किसान इसमें ऐसे हैं जो जिनको हमने प्रशिक्षण ही नहीं दिया, जिन्होंने इधर उधर सुन के जो है इसकी सफलता को देखते हुए लोगों ने खुद ही करना शुरू कर दिया।
जी। जी। जी।
तो मैं इससे बोल सकता हूँ कि हमारी जो है इसमें बहुत ही अच्छी सफलता चल रही है, किसान इसको बहुत ही इसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं, तो और काफ़ी उनको फ़ायदा भी हो रहा है एक्चुअली, और उनकी इनकम में भी काफ़ी, क्योंकि जैसे कई किसान हमारे ऐसे हैं कि वो जो प्रोड्यूस तैयार करते हैं उनका उसी खेत में ही वहीं बिक जाता है, क्योंकि जो जागरूक हमारे ग्राहक है वो वहीं खेत में ही चल जाते हैं, फ्रेश सब्जी वहीं से ले लेते हैं।
जी। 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 जी।
तो इस करके लोगों में इसका काफ़ी रुझान जो है बढ़ता जा रहा है।
जी, अगर हम बात करें तो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो इस योजना को देख रही है या किसके अंडर ये योजना जो है काम करती है?
जी, इसमें मुख्य तौर पे जैसे एक अपेक्स लेवल की इसमें कमेटी बनी है स्टेट लेवल पे, जिसकी मुख्य जो है हमारे चीफ मिनिस्टर हैं और हमारे जो विभागों के मुख्य जो सेक्रेटरीज़ हैं वो इसमें मेंबर्स हैं सभी विभागों के, जैसे कृषि, उद्यान, ये पशुपालन, पंचायती राज, जो मुख्य मुख्य हमारे जो किसानों से जुड़े विभाग है, ये इसमें सारे जो है मेंबर्स हैं इसके।
जी। जी।
और स्टेट लेवल पे जो है एक स्टेट प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटिंग यूनिट यहाँ पे बना है जो बालूगंज में है।
जी। जी।
यहाँ पे स्टेट प्रोजेक्ट डायरेक्टर हमारे बैठते हैं और हर ज़िला में जो है यहाँ पे प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स हैं, उनके अंडर फिर ब्लॉक लेवल पे जो है ए टी एम्स और बी टी एम्स है।
जी।
तो इस तरह से ये जो है पूरी योजना है पूरे ऊपर से नीचे तक जो है कार्यान्वित हो रही है।
जी सर, हम अब आपसे जानना चाहेंगे कि किस तरह से आप हमारे किसान भाइयों को, हमारे दर्शकों को प्रोत्साहित करना चाहें करेंगे कि वो इस योजना में आगे बढ़ चढ़कर भाग लें।
जी हाँ, ये मैं अब यही आह्वान करना चाहूँगा किसानों से कि ये बहुत ही अच्छी योजना है, बहुत ही लाभकारी है। इसमें जो है हमारी कम से कम पचास प्रतिशत जो है जो हमें जो खर्चा करना पड़ता है वो बिल्कुल कम हो जाता है। दूसरा जो है हमें बहुत ही अच्छा इसका जो उपज है वो बहुत ही गुणकारी है, क्योंकि इसमें कोई फर्टिलाइज़र नहीं है, कोई पेस्टिसाइड नहीं है।
जी।
और और दूसरा जो इसमें सबसे जो हमारा वातावरण इससे बहुत अच्छा हो रहा है। तीसरा जो हमारी जो ज़मीन है उसका भी स्वास्थ्य और ठीक हो रहा है।
जी।
और इस करके मैं लोगों से यही आह्वान करना चाहूँगा कि आप इसमें बढ़ चढ़ के भाग लें और अपना सफलता पाएँ और अपनी जो है मुनाफा ज़्यादा कमाएँ।
जी।
हाँ जी।
डॉक्टर साहब, आप आपने आज हमें बहुत ही अहम जानकारी प्रदान की इस योजना के तहत। जो भी सवाल थे, मैं आशा करती हूँ कि हमारे दर्शकों के मन में जो सवाल थे वो इस कार्यक्रम के द्वारा दूर हुए हों और उन्हें अपना जवाब भी मिला हो। और आपने हमें इतनी विस्तृत जानकारी प्रदान की, तो इसके लिए हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे हमारे कार्यक्रम में आने के लिए।
जी धन्यवाद।
और साथ ही हम धन्यवाद करना चाहेंगे अपने दर्शकों का हमारे कार्यक्रम में हमारे साथ बने रहने के लिए। हम आपसे लेंगे इजाज़त, लेकिन आप देखते रहिए दूरदर्शन हिमाचल।